So hello everyone, good evening. कैसे हैं आप सभी लोग? Hope you guys are doing very good. So sets, relations and functions, very important chapter. Here we have revision lecture of set relations and functions. तो हम लोग यहाँ पर डिटेल में रिवीजन करने वाले हैं, जहां पर हम कॉन्सेप्ट्स भी कवर करेंगे and all the problems we are going to solve. So थोड़ा टाइम भी ज्यादा लगेगा, but this is very important revision. एक कॉम्प्रिहेंसिव वे में पूरा चैप्टर आपका रिवाइज हो जाएगा। ओके जी, चलिए शुरू करते हैं। So about me, my name is Pranav. I am a first attempt chartered accountant with 5 years of experience after CA educator by passion, by choice. दिल से रे, दिल से रे, दिल से रे। Your educator for foundation level paper 3 maths LR stats and intermediate level paper 3 cost and management accounting, and proud to be part of the Bahubali team. This is my timings. YouTube पर रात को 8 बजे अभी सेट रिलेशन फंक्शन के रिविजन्स चल रहे हैं। स्पेशल क्लास पर हम कुछ ट्रेंडिंग सेशंस लेते हैं और प्लस के अंदर स्टैटिस्टिक्स चालू होने वाला है from 25th of August. Yes, you heard right. Mission Success Batch is going to start from 25th of August. We are going to cover around 75 to 80 marks completely live. But when you take Unacademy Plus, you have the option to do the other topics from the other batches. That's completely fine. But this is the best batch a person can join now to crack December 2022 examination. यहाँ पर देखिए आप, quick guide for new students. इस लिंक की मदद से आपको सारे टीचर्स के कंटेंट का एक्सेस मिल सकता है। टेम्परेरीली अभी ये लिंक वर्क नहीं कर रही है, but don't worry, at least for my content you can go to this link. और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है क्यू और ए कैपिटल है, पी कैपिटल है। इस लिंक को अगर आप डालोगे ब्राउजर में, you can access all my playlist of all the topics I have done in the free platform. ठीक है, तो चलिए sir, let's get started. Hope आप लोग भी तैयार हैं। एक बार जल्दी से लाइव चैट में सारे लोग, how is the josh everyone, are you ready? Yes sir, let's begin. चलिए शुरू करते हैं। चलिए भाई, तो आज हम लोगों को शुरू करना है Relations and Functions के साथ। सबसे पहले सर Relations की बात करूं तो रिलेशन पढ़ने से पहले जो एक कॉन्सेप्ट पढ़ा जाता है कार्टेशियन प्रोडक्ट। जब हम प्रोडक्ट की बात करते हैं तो बच्चों को ये लगता है कि दो Sets के एलिमेंट्स को मल्टीप्लाई कर दो। ना जी ना, ऐसा नहीं होता। सबसे पहले आपको एक टर्म पढ़नी पड़ती है ऑर्डर्ड पेयर। ऑर्डर्ड पेयर का मतलब होता है कि दो Sets को मिला के एलिमेंट्स के पेयर बनाए जाते हैं। अब पेयर वर्ड तो ठीक है, लेकिन पेयर वर्ड के साथ जो ऑर्डर्ड वर्ड डला गया है ना सर, उसकी वजह से कहानी थोड़ी बदल जाती है। सो बेसिकली ऑर्डर्ड पेयर का मतलब यह है सर कि अगर आपके पास दो Sets हैं, सेट ए और सेट बी, और आपने सेट ए और सेट बी से ऑर्डर्ड पेयर बनाना है, तो वो जो पेयर रहेगा उसमें पहला एलिमेंट सेट ए से आएगा फर्स्ट सेट से, और दूसरा एलिमेंट सेकंड सेट से। तो ऑर्डर फिक्स है, आप ऐसे स्वैप नहीं कर सकते। इस वजह से उस पेयर को प्यार से ऑर्डर्ड पेयर कहा जाता है। अगली बात, कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होता है? कोई भी दो Sets को जब आप लिखते हो, फर्स्ट सेट और सेकंड सेट, उन दोनों की मदद से जितने भी ऑर्डर्ड पेयर पॉसिबल हैं, all the possible ordered pairs, अगर उनका आप एक सेट बना दो, that is called as Cartesian product. तो ठीक है सर, एग्जांपल से भी हम लोग देख लेंगे इस चीज को, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। ये लीजिए, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ छोटे से एग्जाम्पल के थ्रू कि कैसे कार्टेशियन प्रोडक्ट वर्क करता है। जैसे मान लीजिए यह आपका सेट ए, ठीक है, और यहाँ पर मैं मार्कर हटा देता हूँ वरना वो वहां पर हमको परेशान करेगा। मान लीजिए हमारे पास सेट ए है और सेट ए में एलिमेंट है थ्री, फाइव और नाइन, और हमारे पास सेट बी है जिसमें हमारे पास एलिमेंट है टू एंड सिक्स। अब अगर आपसे कोई बोले कि भाई सेट ए इंटू बी बना के दिखाओ, तो कैसे बना के दिखाओगे? तो sir set A into B का मतलब ये नहीं कि आप एलिमेंट्स को आपस में मल्टीप्लाई करोगे ना जी ना, आपको ऑर्डर्ड पेयर्स बनाने हैं। पहला पेयर थ्री कॉमा टू, दूसरा पेयर थ्री कॉमा सिक्स, अगला पेयर फाइव कॉमा टू, अगला पेयर फाइव कॉमा सिक्स, अगला pair nine comma two, and the next one is nine comma six. ये क्या है? All the possible ordered pairs. अब आप देख रहे हो यहां पर जो भी पेयर बन रहे हैं ना, उन सारे पेयर्स के जो पहले एलिमेंट है three three five five nine nine पहले सेट से लिए गए, उनके जो सेकंड सेकंड एलिमेंट है टू सिक्स टू सिक्स, अरे सेकंड वाले सेट से लिए, इसी वजह से इसे सर ऑर्डर्ड पेयर्स बोलते हैं। और इन्हीं ऑर्डर्ड पेयर्स को जब हम सेट के फॉर्म में लिख देते हैं तो ये वाला जो पूरा सेट हमारा बना है ना बेटा जी, इस वाले सेट को हम लोग बोलते हैं कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ Sets. अब वन मोर थिंग जो आपको बहुत अच्छे से समझनी है, वाई अगर इसमें आप मल्टीप्लिकेशन कर ही नहीं रहे हो तो आप इसे प्रोडक्ट सेट क्यों बोलते हो, उसका आंसर समझते हैं सर। देखिए अगर मैं आपसे बोलूं कि बताओ कितने एलिमेंट है सेट ए में, तो आप बोलोगे सेट ए में तीन एलिमेंट्स हैं। कितने एलिमेंट्स है सेट बी में, आप बोलोगे सर दो एलिमेंट्स हैं। अब आप बताइए आपके प्रोडक्ट सेट में कितने एलिमेंट्स हैं? One two three four five six. ओ, इसका मतलब अगर आप अपने प्रोडक्ट सेट के एलिमेंट्स की काउंटिंग करेंगे ना तो इंडिविजुअल Sets के कार्डिनल नंबर के मल्टीप्लिकेशन के बराबर आएगा। तीन दूनी छह, तीन दूनी छह। I hope आपको ये लॉजिक भी समझ में आ गया कि इसे हम कार्टेशियन प्रोडक्ट क्यों बोलते हैं। तो it is called as Cartesian product, why? Because N A into B is actually equals to N A into N B. कितने बच्चों को इस पेज में दी गई सारी इंफॉर्मेशन माइंड में प्रोसेस हो गई है और समझ में आ गया है कि ऑर्डर्ड पेयर क्या होता है, कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होता है और क्यों होता है, उसका नाम प्रोडक्ट क्यों रखा गया है। जल्दी से एक बार दिमाग की बत्ती जला दीजिए सारे बच्चे। वेरी गुड गाइस, सुपर। आगे बढ़ूं सर? बिल्कुल आगे बढ़ो सर, बिल्कुल आगे बढ़ो। चलो अगला एक्सरसाइज का क्वेश्चन देख लो। सेट पी में तीन एलिमेंट्स है, क्यू में चार है और आर में दो हैं। अगर आपसे कोई पूछे कि P into Q into R, ये जो आपका तीन एलिमेंट्स वाला सेट बनेगा, ट्रिपल ट्रिपलेट बोलूंगा, पेयर भी नहीं बोलूंगा, उस सेट में कितने एलिमेंट्स रहेंगे सर? उस सेट में रहेंगे सर, सिंपल मल्टीप्लाई कर दो, थ्री फोर जा ट्वेल्व, टू जा ट्वेंटी फोर एलिमेंट्स, कुछ भी नहीं है। दूसरा ये देखो भाई, आपको बोल रहा है set A into B intersection C, तो पहले मुझे B इंटरसेक्शन C बनाना पड़ेगा। So my B intersection C set will be 4 not common, 5 is common between them, और A को उससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो A है मेरा टू कॉमा थ्री। अब अगर टू कॉमा थ्री लेता हूं और इस तरफ 5 लेता हूं तो एक पेयर बन जाएगा टू फाइव, एक पेयर बन जाएगा थ्री फाइव, बस हो गया। यही आपका A into B intersection C, two five three five, two five three five, two five three five, fifteen का आंसर है ए। रिलेशन सेट, ओ तो हमें लगा आप सेट ही पढ़ा रहे हो अभी तक, ना जी ना, हम प्रोडक्ट सेट को इसलिए रोक के रखे हुए थे क्योंकि प्रोडक्ट सेट एक ऐसी चीज है जो Relations के कॉन्सेप्ट को समझने में काम आती है, इसलिए उसको तब ना पढ़ा के रिलेशन के समय लिंक करके पढ़ाया जाता है। चलिए अब रिलेशन सेट क्या होता है? Sir relation set is any set from A to B which is a subset of the product set. अब यार इस चीज को मैं समझाना चाहूंगा आपको बहुत अच्छे से यूजिंग द एग्जाम्पल। जैसे मान लो यही वाला एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं और मैं आपसे ये बोल देता हूं कि देखो भाई, there is a set R one, R one is for relation, मैंने रिलेशन के लिए आर वन नाम दिया हुआ है। ये वो सेट है जिसमें ऑर्डर्ड पेयर रहेगा, बिल्कुल सही बात है, पर उस ऑर्डर्ड पेयर में कुछ कंडीशन या कुछ रिलेशन जुड़ा हुआ है। क्या रिलेशन जुड़ा हुआ है? आपको सिर्फ ऐसे ऑर्डर्ड पेयर्स लेने हैं, ध्यान से सुनिएगा, आपको सिर्फ वो ऑर्डर्ड पेयर्स लेने हैं जिसमें आपकी, जिसमें आपकी बी की वैल्यू, जिसमें आपकी बी की वैल्यू जो है, यस, बी की वैल्यू, बी की वैल्यू जो है आपकी वो बड़ी हो ए से। आपको सिर्फ उन ऑर्डर्ड पेयर्स को लेना है जिसका सेकंड एलिमेंट जो है वो आपके फर्स्ट एलिमेंट से बड़ा हो। अब समझिए, इस वाले सेट के अंदर सारे ऑर्डर्ड पेयर नहीं आएंगे, ये सारे ऑर्डर्ड पेयर में से सिर्फ वो ऑर्डर्ड पेयर आएंगे जो इस रिलेशन को सेटिस्फाई कर रहे हो। क्या है रिलेशन? रिलेशन है second element is more than the first element. अब यहां देखो नहीं हो पाएगा, हाँ ये चल जाएगा, ये नहीं हो पाएगा, चल जाएगा, बस दो। तो आर वन सेट के अंदर जो ऑर्डर्ड पेयर्स आपके आने वाले हैं वो हैं sir three comma six and five comma six. These are those two elements ordered pairs which are actually, which are actually satisfying this condition, which are actually satisfying this condition. मैं गलती से इसमें वो वाला ब्रैकेट लगा दिया, ऑर्डर्ड पेयर में ये वाला ब्रैकेट लगता है। तो थोड़ा सा यार इस एग्जांपल से समझाने की कोशिश कर रहा हूं, थोड़ा सा फोकस करो, समझ जाओगे। रिलेशन सेट जो है वो आपके प्रोडक्ट सेट का सबसेट है। हाँ यार ये बात भी सही है कि ये जो आर वन वाला सेट आपने बनाया है वो ए इंटू बी वाले सेट का एक सबसेट है, और इस सबसेट में सिर्फ उन ऑर्डर्ड पेयर्स को लिया गया है जो एक particular relation that is B more than A को सेटिस्फाई कर रहे हैं। चलिए अब जाके एक बार लैंग्वेज पढ़ लेते हैं।
Relation set from A to B is any subset of the product set A into B. It contains only those elements या those ordered pair which satisfy a given particular relation between both the elements of the ordered pair. बिल्कुल सही बात है। तो सच दैट मान लो आर एक रिलेशन सेट है ए से लेके बी तक, जिसमें ये ऑर्डर्ड पेयर्स लिए जा रहे हैं जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करते हो कि A is in some relation with B. I hope यार इस पेज का जो नॉलेज था वो आपको कवर हो चुका है। आगे बढ़ता हूं। टाइप्स ऑफ रिलेशन जिस पर सवाल पूछे जाते हैं, टाइप्स ऑफ रिलेशन। अब टाइप्स ऑफ रिलेशन एक ऐसी चीज है ना, बहुत ज्यादा टेक्निकल पढ़ने जाओगे तो मजा नहीं आएगा, लेकिन अगर टाइप्स ऑफ रिलेशन को बढ़िया एग्जांपल्स के थ्रू करोगे ना तुरंत क्लिक हो जाएगा। वर्ड है रिफ्लेक्सिव। रिफ्लेक्सिव मतलब सेम ही चीज रिफ्लेक्ट होती है ना। तो अगर एक पेयर है ऑर्डर्ड पेयर ऐसा वाला जिसमें दोनों एलिमेंट सेम हो, डुप्लीकेट वाले, A comma A, B comma B, C comma C, अगर इस तरीके के ऑर्डर्ड पेयर आपकी उस रिलेशन सेट में आ रहे हैं, in that case it will be reflexive. अगर आपका ऐसा रिलेशन सेट बन रहा है जिसमें अगर ए कॉमा बी करके एक ऑर्डर्ड पेयर है तो उसका सिमेट्रिक उल्टा बी कॉमा ए भी होना चाहिए, मिरर इमेज, तो सिमेट्रिक हो गया। और ट्रांजिटिव थोड़ा एक्सटेंडेड वर्जन है, अगर ए कॉमा बी दिया है, बी कॉमा सी दिया है, तो ए कॉमा सी भी होना चाहिए। अब ये सारी चीजें सिर्फ ऐसे ऐसे सूखा सूखा पढ़ के नहीं समझ में आती, एग्जाम्पल के साथ समझ में आती है। इक्विवेलेंस का मतलब क्या होगा, अगर कोई ऐसा रिलेशन है जो तीनों कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा हो तो उसे हम इक्विवेलेंस बोलेंगे। जो रिफ्लेक्सिव भी हो, सिमेट्रिक भी हो और ट्रांजिटिव भी हो, उसे हम इक्विवेलेंस बोलते हैं। अब देखिए एग्जाम्पल से समझेंगे। Reflexive, dash has the same height as dash over the set of students. मान लो हमारे पास सेट ऑफ स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, आप में से किसी को ले लेता हूं, जैसे एक है अजय, एक है प्रथमेश, ठीक है, एक है अजय, एक है प्रथमेश। अब अगर मैं तुमसे ये बोल रहा हूं कि भाई अजय की हाइट और प्रथमेश की हाइट सेम है, तो ठीक है, ये ऑर्डर्ड पेयर तो सही है, लेकिन क्या तुम ऐसा लिख सकते हो कि अजय की वही हाइट है जो अजय की हाइट है? हाँ, ऑब्वियसली। प्रथमेश की वही हाइट है जो प्रथमेश की हाइट है। मतलब ये वाली जो लाइन लिखी हुई है has the same height as, तो obviously my height is same height as mine, ये तो कोई बोलने वाली बात है क्या? तो यहां पर आपका इस तरह का ऑर्डर्ड पेयर बन रहा है जहां पर दो सेम चीजें एक साथ लिखी जा सकती हैं, A A comma P P comma B B comma C C, something like that. तो यहां पर सर ये रिफ्लेक्सिव होगा। अब एक एग्जांपल ऐसा लेता हूं जो रिफ्लेक्सिव नहीं है। Let's say dash has more weight than dash. अब मैं मान लो बोल देता हूं कि अजय का वेट जो है वो प्रथमेश के वेट से ज्यादा है, तो अगर ए का वेट पी से ज्यादा है मतलब पी का वेट ए से छोटा है, कम है, तो क्या तुम इसका उल्टा लिख सकते हो पी कॉमा ए? अरे नहीं सर, ये दोनों बातें एक साथ कैसे लिखी जा सकती हैं? ये दो बातें तो कॉन्ट्राडिक्टरी हो गई। अगर ए का वेट पी से ज्यादा है तो पी का वेट ए से ज्यादा थोड़ी हो सकता है, इसलिए ये रिफ्लेक्सिव नहीं होगा, because this is not possible to write like this.
अब बताइए मुझे कितने बच्चों को ये वाला रिफ्लेक्सिव वाला, ये दो एग्जाम्पल से समझ में आ गया फंडा? भाई नहीं जाना टेक्निकल ज्यादा, एग्जाम्पल से समझोगे तुरंत क्लियर हो जाएगा। Now symmetric, dash is in the same batch as dash over the set of foundation students. तो मैं बोल रहा हूं कि अजय जो है उसी बैच में जिस बैच में प्रथमेश है। लो भाई, अगर आपको पता है कि अजय उस बैच में जिस बैच में प्रथमेश है, क्या उसका उल्टा लिख सकते हो आप? क्या आप ऐसा लिख सकते हो पी कॉमा ए? एब्सोल्युटली लिख सकता हूं। तो पी भी उसी बैच में है जिस बैच में ए है, ए उस बैच में है जिस बैच में पी है, और पी इस उस बैच में जिसमें ए है। अरे बात तो एक ही हो गई ना भाई। तो दोनों चीजें लिखी जा सकती हैं। सिमेट्रिक क्यों सिमेट्रिक? मिरर इमेज हो गए ना, ए पी का मिरर इमेज पी है, तो सिमेट्री बन रही है। नाउ यंगर देन, मान लेता हूं मैंने दोनों की डेट ऑफ बर्थ बुलवाई और मुझे पता चला कि अजय की डेट ऑफ बर्थ जो है, अजय जो है छोटा है प्रथमेश से, प्रथमेश एज में बड़ा है, तो Ajay is younger than Prathamesh. अब आप मुझे बताओ क्या इसका उल्टा आप लिख सकते हो पी कॉमा ए? ऐसे कैसे लिख सकते हैं सर, ऐसे कैसे लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते, ये तो नॉट पॉसिबल ना। तो ये वाला जो रिलेशन है आपका over the younger than over the set of students, ये हो जाएगा नॉट सिमेट्रिक, नो। ठीक है जी, समझ में आ रहा है बात? चलो very good. Dash is the square over the set of numbers. चलो भाई एक बढ़िया नंबर ले लेता हूं मैं, मैं बोल देता हूं कि देखो भाई 16 इज द स्क्वायर ऑफ 4। बताओ भाई क्या ये मैंने जो लिखा है आपको सही लग रहा है कि dash is square of dash, 16 is square of 4, सही लिखा है? अगर ऐसा सही है तो क्या इसका उल्टा सही होगा? अरे सर 4 थोड़ी स्क्वायर होगा 16 का, 4 तो रूट हो जाएगा, तो ये तो बिल्कुल सरासर गलत है। So again this is also the wrong answer. तो वो भी सर हमारा सिमेट्रिक नहीं है। अगला point, transitive relation. If relation set contains an ordered pair A comma B, B comma C, तो A comma C भी होना चाहिए। Let's understand with the example. Dash is greater than dash over the set of natural number. अब मैंने ले लिया मान लो कि भाई 9 is greater than 6, बिल्कुल सही बात है, 9 is greater than 6। एक और ले लिया मैंने कि भैया 6 is greater than 3। अब आप मुझे बताइए अगर 9 जो है वो 6 से बड़ा है और 6 जो है वो 3 से बड़ा है, तो क्या आप ऐसा लिख सकते हो कि 9 is greater than 3? क्या ये जो मैंने लिखा है is it possible to write, is it true? Yes, this is true. And if this is true then you are satisfying this condition कि A comma B, B comma C, A comma C. Wow, this is transitive. अगर ऐसी सिचुएशन बनती है तो you will qualify it as a transitive relation, otherwise no. Next, twice of, twice of. अब मैंने लिखा जैसे लेट से कि 20 is twice of 10, fine sir, 20 जो है वो 10 का डबल है। अरे ट्वाइस ऑफ मतलब समझ रहे हो ना ब्रो, Twice of मतलब जो पहला वाला एलिमेंट है वो दूसरे वाले का डबल है, तो 20 is twice of 10, no problem. 10 is twice of 5। अब आप मुझे बताइए क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं 20 is twice of 5? क्या ये ट्रू है या फॉल्स है? अरे नहीं सर, नहीं लिख सकते आप। 20 जो है वो डबल है 10 का, 10 जो है वो डबल है 5 का। इसका ये मतलब थोड़ी है कि 20 5 का डबल है, हद कर दी यार। No, the answer is no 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 no. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जैसा कि आप लोगों को पता है भाई कि relation is a subset of the product set. तो अगर आपको कोई ये बता दे भाई कि प्रोडक्ट सेट में मेरे पास इतने एलिमेंट्स हैं, तो पता आप ये बता सकते हो कि उससे कितने नंबर ऑफ रिलेशंस पॉसिबल है। पता कौन से फॉर्मूले से? वही 2 की पावर एन, क्योंकि 2 की पावर एन क्या बताता है? नंबर ऑफ पॉसिबल सबसेट। यहां पर सबसेट का मतलब रिलेशन हो गया। एक प्रोडक्ट सेट है, उसके जितने भी पॉसिबल सबसेट है उतने ही रिलेशन बन सकते हैं। तो अगर तुमसे कोई पूछ दे कि नंबर ऑफ रिलेशंस कितने पॉसिबल है, तो तुम बोलोगे 2 की power n, where n means number of element in the product set. अब जैसे ये वाला क्वेश्चन देखो, if A is equals to 1 2, B is equals to 3 4, determine the number of relations from A to B. मैंने बोला सबसे पहले तो ये बताइए आप कि सेट A इंटू बी के नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने होंगे? सर 2 2 जा 4। तो अगर सेट A इंटू बी मतलब प्रोडक्ट सेट में 4 एलिमेंट हैं तो उससे कितने पॉसिबल सबसेट्स बन सकते हैं? 2 की पावर 4 16। तो वही हो गया तुम्हारा number of relations, because relation is a subset of product set. तो ये बढ़िया भाई, छोटी सी ट्रिकी सा क्वेश्चन है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं। डोमेन कोडोमेन रेंज को यहां पर मत पढ़ो, फंक्शन में इतने डिटेल में पढ़ लेते हैं कि फिर यहां पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती उस चीज को। ठीक है जी, चलिए problems on relation is smaller than, जल्दी बताओ ये रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है, ट्रांजिटिव है? इज स्मॉलर देन। अब देखो अगर मैं तुमसे बोलता हूं कि A is smaller than B and B is smaller than C, तो क्या तुम ऐसा बोल सकते हो कि A is smaller than C? हाँ, अगर A छोटा है B से, B छोटा है C से, तो C सबसे बड़ा, A सबसे छोटा, तो obviously A is smaller than C, मतलब ट्रांजिटिव तो हो गया, ट्रांजिटिव तो हो गया। सिमेट्रिक चेक करता हूं, अगर मैं बोलता हूं A is smaller than B, तो क्या उसका उल्टा B is smaller than A ऐसा लिखा जा सकता है? No, this is false. Symmetry नहीं बना सकते आप यहां। और रही बात रिफ्लेक्सिव, तो बिल्कुल ही नहीं बना सकते। ऐसा थोड़ी बोल सकते हो A is smaller than A, मेरी एज जो है ना मुझसे छोटी है। अरे यार हद हो गई, ये कोई बात हुई? चलो, तो the correct answer is only transitive. Next, dash is equal to over the set of all the rational numbers. अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, मैं नंबर जानबूझ के नहीं ले रहा हूं, जानबूझ के मैं अल्फाबेट्स ले रहा हूं। मैं बोलता हूं मान लो कोई नंबर है ए, मुझे नहीं पता उसका वैल्यू क्या है ए, और ए कॉमा ए, अब बताइए इसको पढ़ के देखिए sir, A is equal to A, हाँ भाई six is equals to six, seven is equals to seven, twenty four is equals to twenty four, तो रिफ्लेक्सिव तो होगा। अच्छा जी नेक्स्ट सर, अगर ए जो है वो बी के बराबर है, A is equals to B, तो क्या आप ऐसा लिख सकते हो कि B is equals to A? Obviously अगर ए बी के बराबर है तो बी भी ए के बराबर है, दिस इज एब्सोल्युटली ट्रू। अगर ये वाली बात ट्रू हो रही है, इसका मतलब this is symmetric also. If I talk about transitive, sir A की वैल्यू बी के बराबर है and B is equals to C, तो can we say that A is equals to C? This is also true, yes, that is transitive. तो अगर कोई चीज रिफ्लेक्सिव भी हो रही है, सिमेट्रिक भी हो रही है, ट्रांजिटिव भी हो रही है, तो सही आंसर एक्चुअल में ये हो जाएगा तुम्हारा। Rather than ticking everybody, you just have to tick option D. That's it. Yes or no guys? चलो ये होता है सर हमारा reflexive, symmetric, transitive. Now dash has the same father. यहां सिबलिंग्स की बात चल रही है कि मान लो एक बच्चा है ए, ए के वही फादर है जो ए के फादर है, हाँ। अगर ए के फादर और बी के फादर सेम है तो क्या ऐसा लिखा जा सकता है कि बी के फादर और ए के फादर सेम है? हाँ। अगर ए के फादर और बी के फादर सेम है, बी और सी के फादर सेम है, तो ए और सी के फादर भी वही हो गए सेम, ट्रांजिटिव। तो इसका भी आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा इक्विवेलेंस, ठीक है, जो एग्जैक्ट ऑप्शन सही होगा। परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर, अब देखो परपेंडिकुलर जो होता है सर, परपेंडिकुलर में क्या होता है, बहुत सिंपल सा फंडा होता है। एक लाइन है एल, एक लाइन है एल, ठीक है, उसकी परपेंडिकुलर एक लाइन है एम, तो तुम ये तो लिख सकते हो कि L is perpendicular to M, क्या तुम उसका उल्टा लिख सकते हो, M is perpendicular to L? हाँ, अगर ये इसके परपेंडिकुलर तो ये भी इसके परपेंडिकुलर है, तो सिमेट्रिक तो हो जाएगा। रही बात रिफ्लेक्सिव की, क्या कोई लाइन खुद के परपेंडिकुलर हो सकती है? नॉट पॉसिबल सर। एक लाइन खुद के परपेंडिकुलर कैसे होगी? परपेंडिकुलर तो तब होता है जब 90 डिग्री का गैप आता है, तो एक लाइन खुद के परपेंडिकुलर कभी नहीं हो सकती। अब ट्रांजिटिव में चलते हैं। मैंने बोला चलो L is perpendicular to M मान लिया, M is perpendicular to N, चलो ये भी मान लिया कि L comma M, M comma N, तो क्या आप ऐसा भी बोल सकते हो क्या कि L is perpendicular to N? कहां सर, L और N तो पैरेलल हो गए, परपेंडिकुलर तो हो ही नहीं सकते, नॉट पॉसिबल। इसका मतलब the correct answer is only and only symmetric. I hope perpendicular वाला क्वेश्चन सभी लोगों को समझ में आ रहा है। जल्दी से दिमाग की बत्ती जलाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेसिप्रोकल ऑफ, कोई भी नंबर का रेसिप्रोकल समझते हो ना, जैसे मान लो मैं तुमसे बोलूं 0.5 is the reciprocal of 2, वन बाय टू मतलब जीरो पॉइंट फाइव, तो जीरो पॉइंट फाइव रेसिप्रोकल है टू का, और टू का रेसिप्रोकल कौन है? नहीं, जीरो पॉइंट फाइव का रेसिप्रोकल है टू और टू का रेसिप्रोकल है जीरो पॉइंट फाइव, मतलब दोनों बात रिवर्स चल रही है, तो सिमेट्रिक तो होगा। लेकिन क्या तुम कभी ऐसा लिख सकते हो two is reciprocal of two? नहीं sir, this is not possible, इसलिए रिफ्लेक्सिव गलत हो जाएगा, फॉल्स। अगला, अगर मैं तुमसे बोलूं ट्रांजिटिव की बात करूं, मैंने बोला one by two is reciprocal of zero, one by two is reciprocal of two and two is reciprocal of zero point five, so tell me क्या one by two is reciprocal of zero point five? अरे कहाँ होगा यार, वो दोनों तो सेम हो जाएंगे, तो ट्रांजिटिव भी पॉसिबल नहीं है, only symmetric is the correct answer. I hope this is also clear to everyone, yo man. चलिए अब देखो यार, अगर इसी चीज को हम पढ़ते रह जाते अभी A comma A B comma C, अरे नहीं भाई एग्जाम्पल लो और खत्म करो, आगे बढ़ो, इतना ज्यादा लोड नहीं लेने का। X plus Y two X के बराबर है, तो बताइए कौन सा रिलेशन है ये? मजे ले रहे हो हमसे, मजे ले रहे हो। X प्लस वाई अगर टू एक्स के बराबर है, इसका मतलब यही हुआ कि y की वैल्यू जो है टू एक्स माइनस एक्स के बराबर है, इसका मतलब यही हुआ कि y और x बराबर है, इसका मतलब दो ऑर्डर्ड पेयर के बीच में क्या रिलेशन निकला, इज इक्वल टू, मतलब आपको उन ऑर्डर्ड पेयर्स को लेना है जिसमें दोनों एलिमेंट सेम हो। और इज इक्वल टू के बारे में हम ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं भाई, इज इक्वल टू हमारा इक्विवेलेंस होता है, तो कुछ नहीं है, आपका रिलेशन वही था इज इक्वल टू, बस घुमा के दिया हुआ था, तो करेक्ट आंसर तो इक्विवेलेंस रिलेशन ही रहेगा। समझ में आई बात? अगला स्क्वायर ऑफ, स्क्वायर ऑफ वाला हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, पर हमने तीनों में चेक नहीं किया था। तो अगर मैं रिफ्लेक्सिव की बात करूं एट कॉमा एट, क्या ऐसा पॉसिबल है कि eight is the square of eight? गलत। सिमेट्रिक में आते हैं, sixteen is the square of four, तो क्या four is the square of sixteen होगा? गलत, नहीं होगा। ट्रांजिटिव में आते हैं, sixteen is the square of four, four is the square of two, तो क्या आप ऐसा लिख सकते हो sixteen is the square of two? No, this is also not possible. तो सर ऐसा भी हो सकता है कि, कि कोई रिलेशन तीनों में सेटिस्फाई ना हो रहा हो? Yes, correct answer is none of these. Is square of is neither reflexive nor transitive and nor symmetric. अब आता है सर हमारे पास अगला टॉपिक जिसका नाम है फंक्शंस। फंक्शंस में हम एक मास्टर एग्जांपल करेंगे और बहुत सारी चीजें समझ लेंगे। सबसे पहले फंक्शन की प्रैक्टिकल मीनिंग समझो सर। अच्छा, Relations अच्छे से समझ में आ गया सब लोगों को? Relations अच्छे से समझ में आ गया ना? ठीक है। नाउ फंक्शंस का जो प्रैक्टिकल मीनिंग होता है सर वो ये होता है कि आपने इनपुट डाला और आउटपुट निकला, आपने इनपुट डाला और आउटपुट निकला, that is called as function. मतलब अगर आपने कोई नंबर डाला वो प्रोसेस होके दूसरे नंबर को दे रहा है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास दिया हुआ है function is f x equals to three x, तो इसका मतलब तुमने अगर x की जगह यहां रख दिया फोर, तो जब बाहर निकलेगा ना वो एफ थ्री बन के, एफ फोर बन के, सॉरी नॉट एफ थ्री बन के, एफ फोर बन के निकलेगा बाहर, तो उस फंक्शन का जो रिजल्ट आएगा वो आएगा फोर थ्री जा twelve. Yes, that's the output. तो आपने डाला फोर, वो हुआ तीन गुना, बाहर निकला ट्वेल्व, है ना जी। चलिए, हाँ हाँ, वो जो तुम लोग बोल रहे हो सोना निकल जाता है, वो सब तुम लोग जानते हो सब कुछ, नो प्रॉब्लम। अब जैसे ये सिंपल से क्वेश्चन तुम्हारे पास आएंगे फंक्शन के, ये नहीं कर पाओगे क्या? एफ एक्स दिया है one upon one minus x और हम लोगों को निकालना है एफ माइनस वन, मैंने यहाँ माइनस वन डाल दिया तो ये हो गया one upon one minus minus one, one upon two. कुछ नहीं होता, जो आपका ये वाला पार्ट होता है, ये वाला पार्ट जहां पर एक्स आ रहा है, तो जो वैल्यू आप यहां डालोगे वही वैल्यू यहां सब्सटीट्यूट कर दोगे, दैट्स इट। सब्सटीट्यूशन का खेल होता है, दैट्स इट। ठीक है, तो one by two is the answer. अब ये देखो भाई, इसमें निकालना है जी माइनस वन बाय टू, तो जी एक्स फंक्शन जो है मेरे पास वो दिया हुआ है x minus one over x. अब अगर तुम x की जगह यहां माइनस वन बाय टू डाल देते हो तो ये हो जाएगा minus one by two minus one divided by minus one by two. LCM लिया तो ये हो गया minus one minus two whole divided by minus one upon minus two, ये हो गया minus three upon two into two upon minus one, two two cancel, minus minus cancel, answer आ गया ओनली पॉजिटिव थ्री। ठीक है, इजी तो है भाई। नेक्स्ट, अब फंक्शन की सर हम लोग ना सेट बेस्ड डेफिनेशन देखते हैं। प्रैक्टिकल वाला तो समझ लिए तुम कि फंक्शन एक मशीन है जिसमें एक्स की जगह दो डालोगे तो उसका आउटपुट निकल जाएगा, लेकिन सेट बेस्ड तरीके से भी पढ़ना पड़ता है सर, उस पर बहुत सवाल बनते हैं, मतलब बन सकते हैं काफी सवाल। तो इन्होंने ये बोला सर कि फंक्शन सेट भी एक रिलेशन सेट ही है, फंक्शन सेट जो है उसमें भी वो रिलेशन से ही जन्मा है। तो एक ऐसा रिलेशन सेट जिसमें जब तुम ऑर्डर्ड पेयर्स की लिस्ट बना दो ना, तो कभी भी वन टू मैनी का मैपिंग ना बने, मतलब कभी ऐसा ना हो जाए कि एक फर्स्ट एलिमेंट पे मल्टीपल सेकंड एलिमेंट बन रहे हो। अगर ऐसा हो रहा है तो वो फंक्शन नहीं है। मतलब इन एवरी ऑर्डर्ड पेयर आपका जो फर्स्ट एलिमेंट है ना वो यूनिक होना चाहिए, रिपीट नहीं होना चाहिए, बस इतनी सी कंडीशन है। ठीक है, मैपिंग पॉइंट ऑफ व्यू से समझाऊंगा तो पूरा क्लियर हो जाएगा। तो अभी डेफिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से फंक्शन एक ऐसा रिलेशन सेट है जिसमें अगर एक इनपुट के मल्टीपल आउटपुट हैं तो वो फंक्शन नहीं है, अदरवाइज अगर यूनिक इनपुट्स चल रहे हैं तो फिर वो रिलेशन को तुम एज अ फंक्शन भी क्लासिफाई कर सकते हो। ठीक है, डेफिनेशन देख लो। It is a relation set with the condition कि no distinct ordered pair have the same first element. कोई भी अलग अलग ऑर्डर्ड पेयर के सेम फर्स्ट एलिमेंट नहीं होने चाहिए, नो वर्ड लिखा हुआ है, फर्स्ट एलिमेंट रिपीट नहीं होना चाहिए। ठीक है, मैपिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बोलें तो देखो भाई, मैपिंग का मतलब क्या होता है, एक इनपुट पे मल्टीपल आउटपुट, एक इनपुट पे एक इनपुट, मल्टीपल इनपुट पे एक output, one to many, many to one और वन टू वन। तो वन टू वन है चलेगा, फंक्शन है, मैनी टू वन है फंक्शन चलेगा, लेकिन वन टू मैनी नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि तुम बोलो कि मेरी मशीन में मैं आलू डालता हूं तो कभी सोना भी निकलता है, कभी चांदी भी निकलता है, ये गलत है। हाँ, ऐसा जरूर बोल सकते हो तुम कि आलू डाला तो भी सोना निकला और टमाटर डाला तो भी सोना निकला, मैनी टू वन चलेगा। और आलू डाला सोना ही निकला, टमाटर डाला चांदी ही निकला, दैट इज ऑल्सो फाइन। तो वन टू वन भी चलेगा, मैनी टू वन भी चलेगा, वन टू मैनी नहीं चलेगा। ये आपको फंक्शन की कंडीशन ध्यान रखनी है। अब आपके सामने एग्जाम्पल है, इस एग्जाम्पल में अच्छे से समझा देता हूं मैं कि ये फंक्शन है कि नहीं है। ए का सेट ए है one two three four, set B है टू फोर सिक्स एट टेन। तुमको यहां पर सिर्फ उन ऑर्डर्ड पेयर्स को लेना है आर वन में जिसमें पहला एलिमेंट जो है तुम्हारा वो ऑर्डर्ड पेयर का दूसरे एलिमेंट से छोटा हो। वन कॉमा टू ले लिया, वन कॉमा फोर ले लिया। अरे भाई पहले ही देख लो, तुम्हारी गड़बड़ हो गई कहानी। तुम यहां पर वन कॉमा टू भी ले सकते हो, तुम यहां पर वन कॉमा फोर भी ले सकते हो, वन कॉमा सिक्स भी ले सकते हो। एक ही इनपुट पे आपके मल्टीपल आउटपुट आ रहे हैं। देखो सेम फर्स्ट एलिमेंट रिपीट हो रहा है, और ऐसा तो नहीं होना चाहिए कि सेम फर्स्ट एलिमेंट रिपीट हो रहा हो, गड़बड़ हो गई भाई। तो ये फंक्शन नहीं है। This R one, this R one is not a function. ठीक है जी, it's not a function. Next, A है वन टू थ्री फोर, बी है टू फोर सिक्स एट टेन, और अब बोल रहा है ए कॉमा बी आपको सिर्फ उन एलिमेंट्स को लेना है जिसमें सेकंड एलिमेंट पहले एलिमेंट का डबल हो। तो वन का डबल होता है टू, टू का डबल होता है फोर, थ्री का डबल होता है सिक्स, फोर का डबल होता है एट। वैसे फाइव का डबल टेन होता है, लेकिन फाइव मेरे पास है ही नहीं तो मैं कहां से लूंगा उसको। तो मेरा ये जो है आर टू बना हुआ है, आर टू, इस आर टू में इतने ही ऑर्डर्ड पेयर आएंगे। अब ध्यान से देखो, वन टू थ्री फोर, क्या कोई भी ऐसा ऑर्डर्ड पेयर दिख रहा है तुमको जो रिपीट हो रहा हो फर्स्ट एलिमेंट, जिसका फर्स्ट एलिमेंट रिपीट हो रहा हो? नहीं। तो यहां की अगर तुम मैपिंग ध्यान से देखने जाओगे, मैपिंग का मतलब अगर मैं यहां डाल दूं वन टू थ्री फोर, यहां डाल दूं two four six eight ten, mapping diagram, इसमें अगर तुम लिंकेज देखो तो एक का एक के साथ ही रिश्ता जुड़ रहा है। ये देखो कहीं भी ऐसा नहीं हो रहा कि एक से दो दो चीज निकल रही हो। वही अगर तुम पीछे वाले में देखते ना तो वन वन टू के साथ भी जा रहा है, वन फोर के साथ भी जुड़ रहा है, सिक्स के साथ भी जुड़ रहा है, ये वन टू मैनी चल रहा था। ये यहां पर क्या चल रहा है, यहां पर वन टू वन चल रहा है। और मैंने क्या बोला था, one to one is qualified as function, इसलिए आर टू इज फंक्शन. तो आर टू एक ऐसा रिलेशन सेट है जिसके फर्स्ट एलिमेंट आपके रिपीट नहीं होते, इसलिए it will qualify as function. अब देखो Minus two minus one zero one two और ये है zero one two three four. अब मैं अगर तुमसे बोलूं कि माइनस टू अगर तुमने डाला फंक्शन में, अगर तुमने माइनस टू डाला कौन से वाले फंक्शन में, ये वाले फंक्शन में, आपको सिर्फ ऐसे ऑर्डर्ड पेयर्स लेने हैं सर यहाँ पर जिसमें आपका सेकंड एलिमेंट जो है पहले का स्क्वायर हो। तो माइनस टू का स्क्वायर फोर आता है, हाँ है मेरे पास। माइनस वन का स्क्वायर वन आता है, जीरो का स्क्वायर जीरो आता है, वन का स्क्वायर वन आता है और टू का स्क्वायर फोर आता है। अब मैंने इन सबका ऑर्डर्ड पेयर बना दिया, इनका सेट बना दिया, ये हो गया मेरा आर थ्री। अगर हम ध्यान से आर थ्री को देखें तो सर कोई भी फर्स्ट एलिमेंट रिपीट नहीं हो रहा हमारा। हाँ भाई, कोई भी फर्स्ट एलिमेंट रिपीट नहीं हो रहा, सारे फर्स्ट एलिमेंट यूनिक है। इसी वजह से सर हम ये बोल सकते हैं कि yes absolutely this is our function, R three is function. लेकिन व्हाट अबाउट मैपिंग? लो भाई मैपिंग भी दिखा देता हूं तुमको मैं। Minus two minus one zero one two, इस तरफ आ जाएगा zero one two three four. Mapping diagram set A से सेट बी। लिंकेज देखो, माइनस टू से फोर आया, माइनस वन से वन आया, जीरो से जीरो आया, वन से अगेन वन आया और टू से अगेन फोर आया। अब तुम बोलोगे अरे सर ये तो मल्टीपल हो रहा है, वन टू मैनी नहीं हो रहा यहाँ, मैनी टू वन हो रहा है, and many to one is acceptable. यही तो मैंने बताया तुमको कि भाई साहब मैनी टू वन है तो चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये रहा सर हमारे पास कंक्लूजन। कंक्लूजन ये है कि आप सिर्फ ये देख लो कि एलिमेंट्स की मैपिंग कैसी चल रही है। अगर वन ऑन वन मैपिंग हो रही है तो yes it is considered as function. अगर वन टू मैनी हो रही है तो no it is not a function. एक इनपुट के मल्टीपल आउटपुट नहीं होने चाहिए वरना मशीन खराब मानी जाएगी। और आलू डाला टमाटर डाला लेकिन सबसे सिर्फ सोना निकल रहा है, वो भी चलेगा, many to one is fine, not a problem. अगला ये एग्जाम्पल देख लो, उसी पर बेस्ड है, उसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है। बोल रहा है कि ए है एक्स वाई जेड, बी है पी क्यू आर एस, बताइए इसमें से कौन सा रिलेशन जो है वो फंक्शन है। मैंने बोला फर्स्ट एलिमेंट मेरा रिपीट नहीं होना चाहिए, लो रिपीट हो गया, खत्म, आउट। एक्स वाई जेड कौन सी मैपिंग है ये, मैनी टू वन। क्यों मैनी टू वन? क्योंकि एक्स डाल के भी एस आ रहा है, वाई डाल के भी एस आ रहा है, जेड डाल के भी, तो भी क्या प्रॉब्लम है भाई, मैनी टू वन तो चलता है, it is a function. Yes next, Y Y Y, भाई पागल हो गए हो क्या, ये थोड़ी फंक्शन है। X Y Z P R S कौन सी मैपिंग है, one two one, one two one भी तुम्हारी फंक्शन है। तो इसका आंसर है बी और डी दोनों। अब तुम बोलोगे पेपर में, पेपर में किसको टिक करके आऊं, अरे ये बस मस्ती के लिए क्वेश्चन दिया गया था और पीछे भी आंसर की में इसके दो दो आंसर टिके। पेपर में ऐसा सवाल नहीं आएगा जिसमें दो दो आंसर टिक करके आना। हमारे पास एमसीक्यू तो है लेकिन only one answer at a time, ये बात भी श्योर है, उसकी चिंता आप बिल्कुल मत कीजिएगा कि ऐसा कुछ आ जाएगा, ठीक है। अब देखो X plus y is equals to five, मतलब y की वैल्यू हो जाएगी फाइव माइनस एक्स। तो अगर तुम फर्स्ट एलिमेंट की वैल्यू कुछ भी डालते जाते हो, मान लो x की वैल्यू तुमने डाली वन, तो y की वैल्यू आ जाएगी फोर, x की वैल्यू डाली तुमने टू, थ्री, थ्री डाली टू आ गया। इसका मतलब सर साफ समझ में आ रहा देख के कि कभी भी ऐसा नहीं होगा कि एक वैल्यू से दो दो आउटपुट आ रहे होंगे, और ऐसा भी कभी नहीं होगा कि दो दो इन, दो दो इनपुट से एक आउटपुट आ रहा हो। तो ना तो मैनी टू वन हो रहा है, ना तो वन टू मैनी हो रहा, सिर्फ वन टू वन ही नजर आ रहा है। That's why the correct answer is one to one mapping here. अगला x is equals to four और y के बारे में कुछ बोला ही नहीं है, बोल रहा है ऐसा रिलेशन है जिसमें x तो हमेशा फोर रहेगा, फिक्स कर दिया हमने, और y, y रैंडम कुछ भी ले लो। मैंने बोला भाई ये तो बिल्कुल सरासर फंक्शन नहीं है। क्यों? Four comma two, four comma six, हमने यही तो कंडीशन डाली कि पहला एलिमेंट रिपीट नहीं होना चाहिए, इधर तो पहला ही पहला रिपीट हो रहा है, फिक्स कर दिए तुमने तो पहला को, तो कहां से होगा ये फंक्शन भाई? Not a function at all. अगला x comma y, y is equals to x square, क्या y equals to x square मतलब वैल्यू डालते हो और उसका स्क्वायर आता है, क्या ये फंक्शन है? बिल्कुल फंक्शन है। क्यों? उसमें ज्यादा से ज्यादा क्या होगा कि तुम नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों वैल्यू डालोगे तो सेम आंसर आएगा, माइनस टू से भी फोर आएगा, टू से भी फोर आएगा, लेकिन मैनी टू वन तो फंक्शन की तरह क्वालिफाई होता है, not a problem. One to many तो नहीं हो रहा ना कहीं, ऐसा तो नहीं होगा कि तुम टू डालोगे कभी फोर आ गया कभी सिक्सटीन आ गया, टू डालोगे तो फोर ही आएगा। ठीक है sir, it is a function. Now x is less than y, इसके बारे में ऑलरेडी एग्जांपल ले, ले चुका हूं कि नॉट अ फंक्शन, क्योंकि x लेस देन y लिखा है तो तुम टू कॉमा थ्री भी लिख सकते हो, तुम टू कॉमा फोर भी लिख सकते हो, तो दो दो, ये देखो फर्स्ट एलिमेंट रिपीट हो रहा है, नॉट अ फंक्शन। अब ये बहुत अच्छा सवाल है सर, इसमें वही वाली बात काम आएगी कि एक इनपुट से मल्टीपल आउटपुट अगर आ गए तो फंक्शन नहीं है। अब ध्यान से देखिए, यहां पर एक ही इनपुट पर तीन तीन आउटपुट है, तो how can it be function, ये तो वन टू मैनी हो गया। यहां पर देखिए आप, एक ही इनपुट पर, एक ही इनपुट पर ये भी आउटपुट है, ये भी आउटपुट है, एक ही इनपुट पर ये भी आउटपुट है, ये भी आउटपुट है, तो यहां भी वन टू मैनी हो रहा है, this is not a function. यहां भी देखिए आप, एक ही इनपुट पर ये भी आउटपुट है, ये भी आउटपुट है, सेम ही पॉइंट पर दो दो आउटपुट आ रहे हैं। सिर्फ ये ऐसा है जिसमें देखो आप ध्यान से तो कर्व आपका अलग अलग जगह पर अलग अलग एक्स की वैल्यू की अलग अलग वाई की वैल्यूज हैं। एक्स की वैल्यू बदल रहे हो तो वाई की वैल्यू भी बदल रही है, ऐसा नहीं हो रहा कि एक्स की एक सिंगल वैल्यू पर वाई की डबल वैल्यूज आ रही हो, never ever. Option B is the correct answer. So I hope guys कि आप लोगों के लिए रिवीजन जो है बहुत यूजफुल है, और इसी तरीके से जो है आपको नई चीजें पढ़ने के साथ बीच-बीच में रिवीजन के लिए समय निकालते रहना चाहिए, ठीक है। Unacademy की स्पेशल क्लासेस, मतलब जो Unacademy लर्निंग ऐप पर फ्री क्लास होती है, उसे भी आप एक्सेस कर सकते हो, एक्सपीरियंस ले सकते हो। जस्ट आपको अनलॉक कोड यूज करना है CAPRANAV, and you can access your free classes on Unacademy app 100% free. And this is the difference between the paid batch and the free batch. So as I told you, Mission Success batch is going to come. अभी भी समय है भाई, जल्दी से जल्दी Subscription ले लीजिए, क्योंकि मिशन सक्सेस बैच आपके लिए, आपकी जर्नी के लिए एक पूरी तरह गेम चेंजर साबित हो सकता है अगर आपने शिद्दत से पढ़ाई करी, शिद्दत से पूरे बैच को अटेंड किया। सो, आपको exclusive notes, 100% live deadline, RTP, PYQ included सब मिलता है। Negative marking quiz and test series भी इन सारे Subscription के अंदर इंक्लूड है। अब Unacademy का Subscription कैसे लेना है एक बार क्विकली आपको बता देता हूं। Unacademy.com वेबसाइट पर गए, यहां पर आके आपको सिलेक्ट करना है एग्जाम का नाम, ca मिलेगा आपको। ca के अंदर you can go to CA foundation and click CA foundation, and then you can see here get subscription का ऑप्शन आ रहा है, क्लिक कीजिएगा। प्लस और आइकॉनिक दो Subscription है। प्लस मतलब लाइव क्लासेस हैं, पूरा का पूरा अनलिमिटेड कंटेंट है। आइकॉनिक के अंदर आपको उसके साथ ये तीन additional features, live mentorship, doubt solving, printed books. और प्लस और आइकॉनिक इसमें से क्लिक करोगे तो आपको उसकी प्राइसिंग दिख जाएगी। ये जो प्राइसिंग आपको अभी दिख रही है इट्स वेरी डायनामिक, तो जब भी आप Subscription ले तब वेबसाइट जरूर खोलें। ये एक जनरल प्राइसिंग है जो थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त को रिवाइज भी होगी, लेकिन उसके पहले डिस्काउंटेड प्राइस भी बहुत जगह पर एप्लीकेबल है और मल्टीपल ऑफर्स आते रहते हैं। तो ऑफर चेक किए बिना कभी भी Subscription ना लें। कोई भी ऑफर होगा आपको कोड यूज करना है CAPRANAV। अगर आप कोड यूज करोगे अपने आप यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा और जो भी मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट होगा आपको मिल जाएगा, ठीक है जी। So that was all about today's session. See you all in the tomorrow session. तब तक के लिए thank you so much for watching and bell icon जरूर प्रेस कर दें, Subscribe तो आपने कर ही दिया होगा, and like and share if you really like the content. Okay, so looking forward to the next lecture. See you guys, let's crack it. Bye bye, जय हिंद।